हाय गाइस, कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं BCom 1st Semester की बात करेंगे, जिसमें आपके टोटल bsc जो BCom फर्स्ट वाले स्टूडेंट हैं उनके टोटल चार पेपर हैं। ठीक है, चार पेपर हैं आपके, तीन ही पेपर होते हैं लेकिन चार पेपर होंगे, मतलब कि अलग-अलग सब्जेक्ट जो होते हैं वो चूज करके लो। यहाँ मैं बात करने वाला हूं जो भी आपने भरे होंगे सेमेस्टर में, तो यहाँ 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करूंगा। आप इन क्वेश्चनों को याद करके पिचासी परसेंट ला सकते हैं। ठीक है, तो आपका पेपर का नाम हो जाएगा Business Organisation. ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इससे बाहर आपसे कुछ नहीं आने वाला। जो आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं, लगभग 20 से 21 क्वेश्चन होंगे। आप इन क्वेश्चन को पढ़कर 85% ला सकते हैं। और मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। जो मैं आपको बता रहा हूं उन क्वेश्चनों को याद कर लेना। और एग्जाम से एक दिन पहले वो क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आते होंगे, आपके पेपर में छपे हैं, समझ लो इस प्रकार से। ठीक है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। और अभी तक आपने हमारा BCom Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एक चैनल हमारा दूसरा है जिसपे BCom की ही वीडियो प्रोवाइड कराई जाती है, तो उसको आप सब्सक्राइब करके रखो, बहुत इंपोर्टेंट है, क्योंकि जो भी एक दिन पहले इंपोर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं उसी चैनल पे दूंगा, कहीं और नहीं दूंगा। ठीक है, समझ रहे हो? तो आप उसको चैनल को सब्सक्राइब करके अभी से रखो। उसके बाद में यहाँ देखिए बात करने वाले हैं, पहला क्वेश्चन पर आप टिक लगाएंगे। आपके पास नोट्स गेस पेपर जो भी है उस पर आप टिक लगा सकते हैं। यदि नहीं है तो हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। नोट्स का लिंक short ट्रिक में बिल्कुल short में दे रखा है नोट्स। आप PDF डाउनलोड करेंगे तो आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज देने पड़ेंगे। यदि हमारे आप ऐप को डाउनलोड करते हैं जो आपको बिल्कुल फ्री है, फ्री जिसे कहते हैं फ्री है, कोई पैसा नहीं देना है। ऐप हमारे Play Store का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Play Store पर आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड हमने ऐप सारे अपलोड कर रखे हैं अलग-अलग सब्जेक्ट के, तो आप उसको डाउनलोड करके आसानी से अपनी तैयारी कर सकते हैं और बेहतर शिक्षा पा सकते हैं। और मैं यही चाहूंगा कि आप अच्छे नंबर से पास हो। ठीक है, हम जितनी हमारी तरफ से जितनी भी आपको मिलती है वो हम उतना आपकी हेल्प करते हैं। नोट्स में यह होगा कि आपको PDF अपने फोन में डाउनलोड कर लोगे और किसी भी कैफे पे जाकर निकलवा सकते हो और अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो। यदि आप नोट्स डाउनलोड नहीं करोगे, ऐप को डाउनलोड करोगे, ऐप से केवल आप पढ़ सकते हो, उससे आप PDF डाउनलोड नहीं कर सकते। ठीक है, आपकी जो मर्जी हो वो कर सकते हो, वो आप पर डिपेंड करता है। देखो पहला क्वेश्चन है, व्यवसाय का अर्थ क्या होता है, व्यवसाय के प्रकार कितने होते हैं, ये आप देखेंगे। व्यवसाय का अर्थ क्या है, व्यवसाय के प्रकार कितने होते हैं, विशे-, विशेषता क्या होती है व्यवसाय की, महत्व क्या है, उसका विकास कैसे हुआ व्यवसाय का, उसकी अवस्थाएं तो कुछ रही होंगी, विकास हुआ है तो व्यवस्था व्यवसा-, व्यवसाय का, तो वो आप याद करेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यावसायिक संगठन का महत्व बताना है। देखो व्यवसाय का अर्थ, विशेषता, महत्व, अवस्था पढ़ ली, प्रकार भी पढ़ लिए, तो व्यवसाय का संगठन भी आप पढ़ोगे, उसके महत्व क्या है ये आप देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। एक नवीन व्यावसायिक इकाई की स्थापना कैसे होती है, बताओ। एक नवीन व्यवसाय की स्थापना मतलब कि नई कोई व्यवस्था, हम व्यवसाय खोल रहे हैं तो उसकी इकाई की स्थापना कैसे होती है, उनमें क्या-क्या समस्याएं आती हैं और उनके प्रारूप का वर्णन करना है, समझ रहे हो, उनके प्रारूप क्या होते हैं वो आप देखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। एकांकी व्यापार क्या होता है, उसके गुण और दोषों को देख लेना। एकांकी व्यापार क्या होता है, उसके गुण और दोषों और उनकी विशेषताओं को याद करना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। एग्जाम 2022 में आने वाली की बात कर रहा हूं, इसको पढ़कर आप 85% ला सकते हैं इन क्वेश्चनों को पढ़कर, बाकी कुछ भी नहीं पढ़ना। लगभग 20 क्वेश्चन आपके होंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट है। एक पेपर में 20 क्वेश्चन है, ज्यादा नहीं होंगे इससे। आप अच्छी तरीके से पढ़कर बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो, 85% मतलब टॉपर बनना है तो आपको ये करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साझेदारी का अर्थ क्या होता है? साझेदारी का अर्थ क्या होता है, उनके लक्षण, विशेषता और उनके आवश्यक तत्व क्या होते हैं साझेदारी करते समय, और उनके लाभ और दोष, उनके प्रकार बता सकते हैं, कितने प्रकार की साझेदारी हो सकती है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी का अर्थ क्या होता है। कंपनी की परिभाषा आपको बतानी है कि आवश्यक तत्व कौन-कौन से होते हैं कंपनी में, कंपनी के प्रकार मतलब कि निजी कंपनी, सहायक, सहकारी कंपनी, सरकारी कंपनी कहलाती है, वो सब आप याद करेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहकारी संगठन का अर्थ क्या होता है, उनके लक्षण और उनके लाभ और दोष के बारे में देखेंगे। सहकारी जो संगठन होता है, कंपनी वगैरह मान लो, तो उसका लक्षण क्या होते हैं, उनके लाभ और दोष क्या होते हैं, वो देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है, षड्यंत्र स्थानीकरण का अर्थ क्या होता है। जो षड्यंत्र स्थानीकरण होता है उसका अर्थ के बारे में हम उसकी परिभाषा देखेंगे, मतलब षड्यंत्र स्थानीकरण की परिभाषा। प्रभावित करने वाले कौन-कौन से घटक हैं, कौन-कौन से तत्व होते हैं जो षड्यंत्र स्थानीकरण को प्रभावित करते हैं, और उनके लाभ और महत्व के बारे में याद करेंगे। एक, एक नाम के वैज्ञानिक थे जिनका नाम था वेबर। वेबर तो जानते होंगे। वेबर के उद्योग के स्थान निर्धारण का सिद्धांत क्या था? वेबर ने उद्योग के स्थान निर्धारण का सिद्धांत दिया था, उस सिद्धांत को पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट होगा। उसके बाद में आता है षड्यंत्र अभिन्यास क्या है। षड्यंत्र अभिन्यास क्या है, उसके लाभ दोष और प्रभावित करने वाले तत्व और उसके स्थान निर्धारण क्या होता है, मतलब कि षड्यंत्र का स्थान निर्धारण क्या है, कैसे किया जाता है वो देखेंगे। और षड्यंत्र जो अभियान कह सकते हैं अभिन्यास है, उस, उसकी परिभाषा, उसके लाभ, उसके प्रभावित करने के तत्वों को देखेंगे, ठीक है। उसके बाद में व्यावसायिक इकाई से क्या आशय है, उसे प्रभावित करने के तत्व। देखो व्यावसायिक इकाई में ऊपर दे चुका हूं, देखो ये वाला, ये देखो नवीन व्यवसाय इकाई की स्थापना, समस्या, प्रारूप। तो यहां हमें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि व्यवसाय इकाई से क्या आशय, परिभाषा, क्या तत्व है उनके, ऊपर जब दे चुके हैं तो यहां क्या पढ़ने की जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है संयोजन से आप क्या समझते हैं, संयोजन की परिभाषा देख लेना, उसके कारण क्या होते हैं, लाभ दोष दोनों देखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप याद करेंगे, ठीक है, इसको आप याद करेंगे।
इसको आप याद करेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। देखो देखो याद रखना, संयोजन क्या है, संयोजन से आप क्या समझते हैं, लाभ कारण दोष को देखेंगे। उसके बाद में एक आता है क्षैतिक संयोजन, क्षैतिक संयोजन आता है, एक लंबवत संयोजन आता है, एक होता है वित्तीय या फिर चक्रीय संयोजन। ये तीन चार प्रकार, इनके प्रकार होते हैं। तो आपको क्षैतिक, लंब, लंबवतीय संयोजन और वृत्तीय जिसे चक्रीय संयोजन कहते हैं, ये आप इन सब चक, इन संयोजनों को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में, उसके बाद में आता है व्यावसायिक संयोजन। देखो उसके बाद में देखो मैंने लंबा संयोजन भी पढ़ा, क्षैतिक संयोजन भी पढ़ा, वृत्तीय चक्रीय और व्यावसायिक संयोजन भी पढ़ेंगे, उनके प्रकार को देखेंगे। और विवेकीकरण का, विवेकीकरण क्या होता है, इसके लाभ बताओ, विवेकीकरण क्या होता है ये देखेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वाणिज्य एवं उद्योग में अंतर पूछ लेता है, जो वाणिज्य होता है उसमें अंतर और उद्योग में अंतर पूछ लेता है। व्यापार और पेशे में अंतर पूछ लेता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। व्यवसाय के प्रबंधन से क्या है, सो मतलब व्यवसाय के जो प्रवर्तन होता है उसके क्या आशय है, मतलब उसकी परिभाषा आपको बता देना है। व्यवसाय के प्रवर्तन, प्रवर्तन की परिभाषा, उनके कार्य, उनके प्रकार के बारे में और उनकी अवस्थाओं के बारे में आपको देख लेना है, उनकी कौन कौन सी अवस्थाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कि संयुक्त, देखिए संयुक्त हिंदू परिवार, जो संयुक्त हिंदू परिवार है उनकी व्यवसाय की विशेषता क्या होती है वो आप देख लेंगे। रेखा और रेखा अथवा देखो अथवा उत्पाद अभिन्यास क्या है उस पर टिप्पणी पूछता है, या उत्पाद अभिन्यास जिसे बोलते हैं उस पर टिप्पणी लिखिए, उसकी परिभाषा पूछ लेता है, उत्पाद अभिन्यास की परिभाषा, ठीक है। उसके बाद में विवेकीकरण और राष्ट्रीयकरण, देखिए विवेकीकरण मैं ऊपर बता चुका हूं, ये देखिए <clears throat> ये वाला विवेकीकरण मैं यहां बता चुका हूं, विवेकीकरण क्या होता है। और ये आ गया विवेकीकरण और राष्ट्रीयकरण में अंतर पूछ लेता है, तो आपको बस इतना सा पढ़ लेना है, बाकी कुछ नहीं देखना। 2022 के एग्जाम में हर साल मैं आपको एग्जाम दे, इंपोर्टेंट क्वेश्चन देता हूं और वही क्वेश्चन आते हैं, और एक दिन पहले मैं आपको 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में टोटल छपता होगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और दोस्तों को शेयर करो, बाकी इंपोर्टेंट क्वेश्चन इनको पढ़ते रहो, बाकी कुछ नहीं पढ़ना, इनमें से ही दूंगा 10 क्वेश्चन, वही पढ़ लेना और कुछ मत पढ़ना। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको पिचासी परसेंट दिला के रहूंगा, पेपर लीक हो ये समझ लो। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। Thank you for watching this video.